अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम पढ़ने जा रहे हैं कि Poetry को क्लासरूम में हम कैसे एम्बेडेड करें और उसको पढ़ाने के कौन से अच्छे और बेहतरीन तरीके हमारे पास मौजूद हैं। तो let's go with it. सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जब हम Poetry को पढ़ना और लिखना सिखाते हैं तो हमें बुनियादी तौर पे बच्चों को एक रेंज ऑफ Poetry इंट्रोड्यूस करवानी चाहिए। Poetry डिफरेंट फॉर्म्स में होती है, डिफरेंट स्टाइल में होती है, उसके डिफरेंट साइजेस होते हैं। जब हम बच्चों को डिफरेंट टाइप की Poetry पढ़ा रहे होते हैं जिसके डिफरेंट फॉर्म, साइज़ और स्टाइल्स होते हैं, तो हम उन्हें ये बताते हैं कि ये कैसे ओरिजिनेट हुई और ये किस किस्म के एक्सप्रेशन को सूट करती हैं। फॉर एग्जांपल आपके सामने है हाइको। हाइको जो है वो थ्री वर्सेस की पोएम होती है जो नेचर को डिस्क्राइब करती है। इसी तरह जो राइम्स होती हैं वो कुछ स्टोरीज़ और कुछ थीम्स को तो सूट करती हैं पर हर थीम को सूट नहीं करती। सो, हम बच्चों से एक इंटरेस्टिंग और इंटेलेक्चुअल डायलॉग शेयर करते हैं। Make a poem poster visual design. Important चीज़ ये है कि जब हम Poetry बच्चों को लिखवाते हैं और बच्चे पेपर पेन से लिख के अपनी याद की हुई पोएम्स को लिखते हैं इंटरेस्टिंग तरीके से, तो वो उनकी मेमोरी में बेहतर तरीके से सेव होती हैं। और आपको ये पता ही है जो चीज़ आप लिख के याद करते हैं वो बेहतर याद भी होती है और बेहतर रिकॉल भी होती है। तो अब हम कैसे प्रिंट फॉर्म में बच्चों को हैंड राइटिंग की तरफ ला सकते हैं? आप variety of original print form जो हैं बच्चों को दिखा सकते हैं। एक अच्छा प्रिंट हो सकता है जिसके अंदर बहुत ही अच्छी तस्वीरें बनी हों उस पोएम के साथ, जिससे बच्चे देख के अट्रैक्ट हों। और प्रिंट फॉर्म में हम जिस शायर ने वो नज़म लिखी है उसकी एक्चुअल राइटिंग भी बच्चों को दिखा सकते हैं कि वो कैसे लिख रहा था, कहाँ काट रहा था और कितनी खूबसूरत हैंड राइटिंग में लिख रहा था और उसकी flow of thought, flow of writing के साथ कैसे मैच हो रही थी। आ, बच्चों को हम कह सकते हैं कि जब वो नज़में लिख रहे हैं तो वो उसे डेकोरेट करें, उसको पेंट करें, उसमें पैटर्न्स बनाएं, उसके अंदर पिक्चर्स बनाएं। जब बच्चे उसमें पिक्चर्स खुद बनाते हैं और उसको डेकोरेट करते हैं तो बुनियादी तौर पे वो शायर के मैसेज को विजुअलाइज करते हैं और उनकी अंडरस्टैंडिंग Poetry के बारे में मज़ीद बेहतर होती है, पोएम के बारे में मज़ीद बेहतर होती चली जाती है। सो, आप ये सोचें कि आपने बहुत सी नज़में और गज़लें सुनी होंगी और पढ़ी होंगी और आपने बाद में जब उन नज़मों और गज़लों को किसी मौसीकार को और किसी सिंगर को देखा होगा जो उससे गा रहा है, तो आपको एहसास हुआ होगा कि जब मैंने पढ़ा था तो ये कुछ और था और आज मैं इसे गाते सुन रहा हूँ तो ये कुछ और है। तो जनाब Poetry जो है उसके अंदर वर्ड प्ले, उसके अंदर सॉन्ग और उसके अंदर रिदम, ये उसका हिस्सा है। आ, इसलिए ये इम्पॉर्टेंट है कि ना सिर्फ वो पढ़ी जाए बल्कि वो सुनी भी जाए।
अगर पोइट्री सिर्फ किताबों में रह जाएगी और सफ़ों पे रह जाएगी और उसे पढ़ा नहीं जाएगा, उसे म्यूज़िक के साथ एम्बेडेड नहीं किया जाएगा, उसके रिदम को नहीं समझा जाएगा जो आप सिर्फ सुनने में समझ सकते हैं, तो बुनियादी तौर पे वो बहुत से बच्चों के लिए पोइट्री जो है वो सेल्फ एक्चुअलाइज नहीं हो सकेगी। और क्या होगा, then it is not going to come alive for most of the children. So इसको हमें अलाइव करने के लिए ज़रूरी है कि हम इसे सुनें और हम इसे बावाज़ बुलंद पढ़ें। So prepare a reading aloud. Most important thing जो हर क्लास का हिस्सा है अर्ली ईयर्स की, read each line several time and try emphasizing different words and phrases. हमें पोइट्री की हर लाइन को मल्टीपल टाइम पढ़ना है, अपना जो टोन है, अपनी जो पिच है, वॉल्यूम है, टाइमिंग्स है, उसको चेंज कर करके पढ़ना है। हमने जो एम्फेसिस दे रहे हैं उसको चेंज करके पढ़ना है, डिफरेंट डायलेक्ट्स में पढ़ के देखना है कि ये नज़म कैसे दिखती है। और ये तो बहुत ही अच्छा होगा कि अगर आपके पास ऑडियो वीडियो रिकॉर्डिंग में किसी भी पोइट की पोएम की जो रेसिटेशन है वो अवेलेबल हो, जो मुख्तलिफ़ लोगों ने की हो, हम उन्हें भी सुन सकते हैं और अंदाज़ा कर सकते हैं कि सिर्फ रेसिटेशन के चेंज हो जाने से, वॉल्यूम के चेंज हो जाने से एक्सप्रेशन और उसका जो मैसेज है वो कैसे चेंज हो सकता है। सो, अगली इंपॉर्टेंट चीज़ है, हम रिकॉर्डिंग कर सकते हैं बच्चों के साथ। बच्चों को जब हम रिकॉर्डिंग करने के लिए देते हैं तो बच्चे सबसे पहले रिहर्सल करते हैं और तब तक रिकॉर्डिंग करते रहते हैं जब तक कि वो खुश ना हो जाएं। तो एक और रिकॉर्डिंग की अच्छी चीज़ ये है कि आप उसे प्लेबैक करके देख सकते हैं और सीख सकते हैं कि इसमें क्या चीज़ें अच्छी हुई, क्या चीज़ें रह गई। और उसके अलावा रिकॉर्डिंग के अंदर आप पोस्ट कर सकते हैं, वर्सेस को दोबारा रिवाइज़ कर सकते हैं। और इम्पॉर्टेंट चीज़ रिकॉर्डिंग में ये है कि आप मुख्तलिफ़ किस्म की रिकॉर्डेड पोएम्स को सुन सकते हैं और समझ सकते हैं कि कैसे हम वर्सेस को और पोइट्री को पढ़ सकते हैं। Embody it, move it, class performances teacher के लिए बहुत ज़रूरी हैं, क्योंकि movement actually is a very powerful memory trigger. जिस चीज़ों को हम बॉडी मूवमेंट के साथ याद करते हैं तो जैसे ही वो म्यूज़िक चलने लग जाता है हमें वो मूवमेंट भी साथ साथ याद आने लग जाती हैं। तो ये मेमोरी में दोनों को बहुत अच्छे तरीके से एम्बेड करती हैं। तो किस तरीके की मूवमेंट हो सकती है? क्लैपिंग हो सकती है, आपकी चैंटिंग हो सकती है, डांस हो सकता है, ड्रम्स के ऊपर पोएम्स एक्सपीरियंस की जा सकती हैं और उसमें साउंड्स निकाले जा सकते हैं। It's a variety of ways. एक बहुत इंटरेस्टिंग तरीक़ेकार ये है कि आप बच्चों को पोएम पढ़ाएं और याद करवाएं और बच्चों को कहें कि वो डिफरेंट मूवमेंट में चलते हुए पोएम पढ़ें। जब वो पोएम की एक लाइन पढ़ रहे हो तो आपने कब रुकना है, कब चलना है, कब आपने स्पीड अप हो जाना है, कब आपने अपने हाथ हिलाने हैं। So it can be a fun, it can be a game, it can be a body movement and it is a poem and it is a poetry and that can be a very very interesting activity. So बुनियादी तौर पे आप बच्चों को इन्वॉल्व कर रहे हैं by all means in a poetry and by all mean to understand and enjoy the poem. दूसरी चीज़ ये है कि जब बच्चे मिल के इस किस्म की फ़न एक्टिविटीज़ करते हैं तो पोइट्री बुनियादी तौर पे एक सोशल एक्टिविटी बन जाती है जिसको हम कभी नहीं भूलते और वो हमारी मेमोरी में हमेशा ज़िंदा रहती है। That is known as living poems and living poetry.